हेलो गाइस, मैं सनी और आप देख रहे हैं Hardware Mana. अगर आप मेरा चैनल कंसिस्टेंटली फॉलो करते हैं तो आपने देखा होगा कि मैंने एक कंपनी का IEMs बार बार बहुत बार रिकमेंड किया है और वो है simgot। और उनमें से एक जो मॉडल है वो है EW200, जिसका प्राइस था अप्रॉक्सीमेटली पाँच हज़ार रुपये के आसपास। अगर किसी को एक कॉम्पैक्ट, कंफर्टेबल, एक अच्छी बिल्ड क्वालिटी का IEM चाहिए था तो मेरी स्ट्रेट अवे रिकमेंडेशन होती थी EW200। अब इस मॉडल में कुछ प्रॉब्लम्स ज़रूर थी, लाइक कुछ स्पेसिफिकली ट्यूनिंग के साथ प्रॉब्लम्स थी, उनको सॉल्व करने के लिए simgot ने लॉन्च किया है एक बहुत ही इनोवेटिव नाम के साथ EW300। ये जो IEM है, मैं ये कह सकता हूँ कि अगर आप ऑलरेडी जैसे दो तीन हज़ार रुपये के IEMs use कर रहे थे और आपका मन है अपग्रेड करने का, this should be in your radar. ये बहुत ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है अपग्रेड करने के लिए। एंड क्यों है, वेल इस वीडियो में उसी की बात करेंगे बिना किसी देरी के। Let's begin. जो EW200 था वो ज़्यादातर रिकमेंड इसलिए होता था because उसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी थी, उसकी साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी थी, उसका let's say overall जो पैकेज था वो बहुत ही अच्छा था। एंड ये जो EW300 है ये उन सारी चीज़ों को थोड़ा-थोड़ा और आगे लेके जाता है। सबसे पहले यहाँ पे नए ड्राइवर्स हैं, यहाँ पे नई थोड़ी ट्यूनिंग है, यहाँ पे नया पैकेज है, नया डिज़ाइन है थोड़ा सा, और दो बिल्कुल नए वेरिएंट्स भी है, मतलब नए वर्जन्स भी है इसके जो आप चूज़ कर सकते हैं। तो इन सब का जो प्राइस है वो ऑब्वियसली बड़ा है। अब अनफॉर्चुनेटली ये मेरी उम्मीद से थोड़ा सा ज़्यादा था, मुझे लग रहा था मे बी शायद ना हज़ार रुपये बढ़ेगा, लेकिन यहाँ पे जो जो टॉप एंड वाला मॉडल है यहाँ पे वो ऑलमोस्ट ढाई हज़ार रुपये महंगा है compare to the last one. तो there are three variants of the EW300। सबसे पहले तो बेसिक EW300 जिसमें थ्री पॉइंट फाइव मिलीमीटर वाली केबल आती है। दूसरा है EW300 HBB edition. HBB अगर आपको नहीं पता, एक बहुत ही फेमस यूट्यूबर है जो है ना अपनी ट्यूनिंग के लिए फेमस है, अपनी कोलैबोरेशंस के लिए फेमस है IEM वाली वर्ल्ड में। लास्ट वाला ऑप्शन है EW300 DSP version. And इस वीडियो में मेरा स्पेसिफिक फोकस उस EW300 DSP पे रहेगा। तो सबसे पहले एक चीज़ कवर कर लेते हैं, वो है इसका Design. इसका जो Design है ये बहुत ज़्यादा फेमिलियर है, मतलब EW200 की ही शेप है ओवरऑल, लेकिन उसके अंदर बहुत ही let's say tasteful addition की गई है। यहाँ पे जो Design है, यहाँ पे वो हार्ट सिंबल है, वो क्रॉस सिंबल है, वो मुझे बहुत ही अच्छा एडिशन लगा। ये छोटा सा टच है, लेकिन इसकी वजह से जो IEM है उसमें थोड़ा सा कैरेक्टर आ जाता है। इसकी Packaging हमेशा की तरह बहुत ही क्लासी है, बहुत ही let's say thoughtful है। इसके अंदर जो आपको सामान मिलता है, फॉर एग्जाम्पल एक कैरी पाउच मिलता है, इसके अलावा जो केबल क्वालिटी वगैरह है, या फिर जिस तरीके से सामान रखा भी जाता है ना, वो मुझे बहुत अच्छा लगता है। मटेरियल के मामले में ये पूरी तरह मेटल से बना IEM है। यहाँ पे दो तरह की फिनिश मिलेगी आपको, एक है पूरी ग्लॉसी सिल्वर वाली जो इनका लाइक ना मैं कहूँगा सिग्नेचर स्टाइल है, हमेशा से ये करते रहे हैं, और एक नया लुक है वो है मैट ब्लैक वाला, जो DSP वाला वर्जन है वो एक मैट ब्लैक लुक के साथ आता है। ऑलमोस्ट ऐसा लगता है जैसे पाउडर कोटेड है। ओवरऑल मुझे दिखने में बहुत प्यारा लगता है। ये छोटे हैं, कान में इजीली फिट हो जाते हैं, इनको पहन के सोना ईजी है। कंफर्ट वाइज मुझे एक्चुअली कोई प्रॉब्लम नहीं, मतलब they feel expensive थोड़े से, ऑब्वियसली पाँच छः हज़ार आप रुपये खर्च कर रहे हैं, लेकिन आपको ऐसा फील होता है। जो EW300 normal वाला है उसमें थोड़ी ज़्यादा बेटर क्वालिटी की केबल आती है। बेसिकली वही केबल है जो इनके बारह तेरह हज़ार रुपये के IEMs के साथ आती है। जो DSP वाली केबल है ना, it's decent cable at best. मतलब ऑनेस्टली मैं थोड़ी ज़्यादा एक्सपेक्ट करता, क्वालिटी मैं एटलीस्ट एक्सपेक्ट करता हूँ थोड़ी और ज़्यादा बेटर हो एट दिस प्राइस पॉइंट। थोड़ी सी ज़्यादा सॉफ्ट हो सकती थी, थोड़ी सी ज़्यादा लेट्स से कंफर्टेबल हो सकती थी, इत-, लेकिन जो ओवरऑल कंस्ट्रक्शन है वो ठीक है। यहाँ पे राइट एंगल कनेक्टर मिलता है आपको, एक अच्छा सा माइक मिलता है जिसकी साउंड क्वालिटी कुछ ऐसी है।
Hello mic testing mic testing, ये है आवाज़ EW300 के माइक की एंड मेरे ख्याल से ये कम्प्लीटली यूजेबल है किसी भी टाइप के कॉल्स वगैरह के लिए या gaming के लिए।
अब मैं बार बार एक वर्ड रिपीट कर रहा हूँ, वो है dsp. तो dsp होता क्या है? तो dsp का सिंपल सा मतलब है डिजिटल सिग्नल प्रोसेसिंग। कोई है ना हेडफोन यूज़ कर रहे हैं, वायरलेस हेडफोन वगैरह यूज़ कर रहे हैं, या फिर यूएसबी वाला हेडफोन भी यूज़ करें ना, आपके डिवाइस में dsp है। dsp का सिंपल मतलब ये है कि एक ऐसी डेडिकेटेड चिप या फिर लेट्स से एक डेडिकेटेड पूरा प्रोसेस जो एक डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में कन्वर्ट करने से पहले थोड़ा सा प्रोसेस करे। जो भी डिजिटल सिग्नल, जो भी आपका कंप्यूटर सिग्नल भेजा था उसको थोड़ा सा मॉडिफाई करता है ताकि जो भी आपको आउटपुट चाहिए वो आपको मिल सके। फॉर एग्जांपल नॉइस कैंसिलिंग एक तरीके की dsp, आप इक्वलाइजर लगाते हैं अपने ईयरफोन वगैरह के लिए, हेडफोन करने वगैरह के लिए, वो dsp है। इक्वलाइजेशन, रूम करेक्शन जिसको कह, कहा जाता है आपके होम थिएटर्स वगैरह में जो होता है, वो एक किस्म की dsp है। तो इस EW300 में जो यहाँ से डिजिटल सिग्नल आ रहा है आपके यूएसबी वाले कनेक्टर से, वो यहाँ पे लगे एक डैक चिप के थ्रू जाता है। कुछ प्रोसेसिंग करता है आपके IEMs की फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स पे, बेस कम करेगा, मे बी थोड़ा सा हाइस कम करेगा, ताकि जो आपको आउटपुट मिले ना वो ज़्यादा बैलेंस्ड हो, लेट्स से वो एक पर्टिकुलर ट्यूनिंग की तरफ हो। अब dsp क्यों करते हैं? वेल, उसका रीज़न सिंपल है। देखो IEMs वगैरह या फिर किसी भी ऑडियो डिवाइस को ना ट्यून करने के दो तरीके हैं, एक होता है फिजिकल, एक होता है डिजिटल। फिजिकल में आप है ना इसको ट्यून कर सकते हैं with the help of let's say ear tips, या फिर with the help of, uh, internal foams, या फिर even let's say acoustic tubes, या फिर चेम्बर, जो डुअल चेम्बर IEMs वगैरह आजकल आने शुरू हुए हैं। और अनफॉर्चुनेटली वो ज़्यादा महंगा है एक स्केल पे करना। dsp का बेनिफिट क्या है, आपने एक चिप पे एक कोड डाला, वो कोड आप बार बार रेप्लिकेट कर सकते हैं, फर्मवेयर के थ्रू अपडेट भी कर सकते हैं इनकेस रिक्वायर हो, और उनको उसको इम्प्लीमेंट करना, उसको ट्यून करना ज़्यादा सस्ता पड़ता है from the manufacturers point of view. इसके अलावा और भी बेनिफिट ये है कि ये सेटअप ओवरऑल छोटा करता है। फॉर एग्जांपल मुझे अब इस EW300 DSP के लिए अलग से कोई डैक खरीदने की जरूरत नहीं, because there is already a DAC built in into this. इसके अलावा आपको बेटर Mic quality मिल सकती है बिकॉज वो माइक की नॉइस कैंसिलेशन वगैरह अप्लाई कर सकता है, माइक की फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स वगैरह कुछ कर सकता है। तो ऐसी कई सारी चीज़ें हैं जहाँ पे dsp हेल्प करता है। अब ऑब्वियसली हर चीज़ की तरह यहाँ पे कुछ ना कुछ लिमिटेशन ज़रूर है। सबसे पहली चीज़ वॉल्यूम पे मेरे ख्याल से एक बड़ा इंपैक्ट पड़ता है कि इस डैक की जो भी बिल्ट इन वॉल्यूम होगी ना वो मैक्स होगी, आपको उससे ज़्यादा नहीं मिलने वाला। एक नॉर्मल 3.5 मिलीमीटर वाले IEM का बेनिफिट ये है कि अगर आप उसमें बड़ा एम्पलीफायर लगाएंगे वो बहुत ज़्यादा लाउड साउंड करेगा, अगर उसमें छोटा एम्पलीफायर लगाएंगे छोटा साउंड करेगा। बट ऑनेस्टली इतना लाउड हो जाता है कि आई थिंक 90% ऑफ द जनता को प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अब हमने dsp समझ लिया, तो अब हम लोग बात करें साउंड की। एंड साउंड के मामले में जैसे मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है, ये IEM बहुत ज़्यादा अच्छा साउंड करता है। Specifically the DSP version sounds really really good. And उसका एक बहुत ही सिंपल रीज़न है कि ये मेरे पर्सनल ट्यूनिंग जो है, मतलब मेरे पर्सनल प्रेफरेंस जो है, उससे काफ़ी ज़्यादा मिलता है। बेसिकली जो ड्राइवर यूज़ हुआ है दोनों IEM से वो सेम है, उसमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। एक चीज़ मैं बताना भूल गया कि जो दोनों वर्जन है ना, वहाँ पे आप नोजल चेंज कर सकते हैं। बॉक्स में आपको दो नोजल्स मिलते हैं, एक सिल्वर कलर का, एक गोल्डन कलर का। दोनों काफ़ी अच्छे साउंड करते हैं, लेकिन मेरे पर्सनल टेस्ट के लिए सिल्वर वाला ज़्यादा अच्छा काम करता है, तो वीडियो में सिर्फ उसके लिए उसकी बात ज़्यादा करूँगा। जो गोल्डन वाला उसमें बेस थोड़ी ज़्यादा होती है एंड let's say थोड़ा सा साउंड स्टेज मैं कहूँगा थोड़ा सा छोटा सा फील होता है। तो ट्यूनिंग वाइज ये अपने पुराने EW200 के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा अलग है। यहाँ पे सबसे पहला जो कट है दोनों ही वर्जन में D S P and three point five, वहाँ पे अपर मिड रेंज पे बहुत ज़्यादा कट है। मतलब three thousand four thousand hertz के बाद जो एक जो एरिया था EW200 के अंदर, उसको काफ़ी ज़्यादा इन्होंने कम किया है, विच इज़ गुड बिकॉज उससे ज़्यादा IEM स्मूथ लगता है, ज़्यादा नेचुरल लगता है एंड ज़्यादा हाई वॉल्यूम्स पे सुनने में अच्छा लगता है। दूसरा जो इन्होंने बड़ा इंप्रूवमेंट किया ट्यूनिंग में वो है इन्होंने ट्रेबल थोड़ा ज़्यादा स्मूथ किया। एंड जैसे मैंने बताया था यहाँ पे ड्राइवर्स नए हैं, तो इस इधर एक बड़ा जंप ये है कि compare to EW200 जहाँ पे सिर्फ एक डायनामिक ड्राइवर था, यहाँ पे तीन अलग अलग ड्राइवर्स हैं। एक डायनामिक है, एक छोटा सा प्लेनार है और एक पीजो इलेक्ट्रिक ड्राइवर भी है। जैसे मैंने बताया बेस बहुत ज़्यादा पंची है, क्लीन है, क्लियर है। मिड्स भी सेम बहुत ज़्यादा अच्छे, EW200 में भी मिड्स बहुत ज़्यादा अच्छे थे, बहुत ज़्यादा नेचुरल साउंड करते हैं। और जो हाइज है वहाँ पे मेरे ख्याल से सबसे बड़ा इंप्रूवमेंट पाया है। रियलिस्टिक साउंड करते हैं, वो एक है ना शाउटीनेस जिसको कहते हैं, यानी जो नकली सा साउंड करता है जब हाई वॉल्यूम करते हैं, वो नहीं होता अब। ज़्यादा डिटेल्स है सबसे पहले हाइज में, ज़्यादा क्लैरिटी है, ज़्यादा सेपरेशन है गानों में, वो एक बहुत बड़ा जंप था। It's a big improvement in my opinion. And actually ये EA500LM जो एक साढ़े सात हज़ार रुपये का IEM है simgot का ही, उसके साथ डायरेक्टली कम्पीट करता है। इनफैक्ट मैं कहूँगा ज़्यादातर लोगों के लिए EW300 DSP पे इन्वेस्ट करना ज़्यादा बेटर ऑप्शन होने वाला है। बाकी gaming परफॉर्मेंस के लिए EW200 was already good and EW300 इसको थोड़ा सा एक स्टेप आगे लेके जाता है। सबसे खास बात यह है कि यहाँ पे इमेजिंग पे एक अच्छा इंप्रूवमेंट ज़्यादा हुआ है, थ्री डी नेस ज़्यादा आया है स्पेस में, मतलब आप ज़्यादा अच्छी तरह इमेज कर सकते हैं। डिस्टेंस परसेप्शन जो है, मतलब डिस्टेंस कितना दूर है, गन्स वगैरह की साउंड कितनी दूर है, वो ज़्यादा अच्छी तरह आप प्रेडिक्ट कर सकते हैं। ये basically EA500LM की परफॉर्मेंस को अचीव कर रहा है, जो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करता है फॉर gaming. तो ओवरऑल प्रॉब्लम्स कहाँ पे हुए मुझको, वेल 3.5 वाला में ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं, it's it's a fine IEM। जो DSP वाला वर्जन है दैट्स डेफिनेटली बेटर, बट उसके साथ मुझे दो प्रॉब्लम्स हुई। एक I think there some distortion with my phone, मतलब जब भी मैं है ना बेस नोट्स प्ले करता हूँ, for example let's say around thirty hertz के आसपास, वहाँ पे हल्का सा मुझे लगता है थोड़ा डिस्टॉर्शन है किसी किस्म का, डिजिटल डिस्टॉर्शन है, यानी मे बी किसी दूसरे फ़ोन में ना हो, लैपटॉप में नहीं था, मेरे फ़ोन में स्पेसिफिकली था। एक बग ये था कि कभी अगर मैं लैपटॉप में कनेक्ट करता था, अगर मैं फिफ्टी परसेंट वॉल्यूम सेट करता हूँ तो बहुत ज़्यादा लाउड साउंड करता है, कभी कभार वही सेम फिफ्टी परसेंट बहुत ज़्यादा लो साउंड करता है। लेकिन इसके अलावा मुझे नहीं लगता EW300 DSP वाले वर्जन में कोई प्रॉब्लम है। सो अगर आपको बाय करना है डिस्क्रिप्शन में लिंक होगी एंड ये कंसेप्ट कार्ड पे भी अवेलेबल होगा, लेकिन as a pre order available है अभी फिलहाल। तो अगर आपको बाय करना है तो अभी आप जाके प्री ऑर्डर कर सकते हैं, मैं तो रिकमेंड कर सकता हूँ। तो ये था मेरा review of the EW300 DSP and thank you so much for watching this video. अगर इस IEM के बारे में कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। मैं मिलूंगा आपको अगली बार, टिल then bye.